नमस्कार, इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ DeekshaChaudhary। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने इंडिया नाम से बने गठबंधन पर निशाना साधा है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि काले कपड़े तो तब पहने जाते हैं जब कोई स्वर्ग सिधार जाता है। इस नई पार्टी का भी कोई स्वर्ग सिधार गया होगा, इसलिए ये काले कपड़े पहनकर आ रहे हैं। वहीं यूसीसी पर विज ने कहा कि सबके लिए समान नागरिक संहिता सभी धर्मों के लिए अलग अलग ना होकर सरकार के लिए सभी एक हैं, उसके लिए कानून बनाने की जरूरत है। वहीं यूसीसी का विरोध करने वालों को जवाब देते हुए विज ने कहा कि कुछ लोग पैदा ही विरोध करने के लिए हुए हैं, इसमें किसी को कोई ऐतराज नहीं होना चाहिए। हरियाणा में इसे लागू करने के सवाल पर विज ने कहा कि कानून आयोग ने ऑब्जेक्शन मांगे होते हुए उसके बाद भी कोई रणनीति बनाई जाएगी। तो अंबाला में विपक्ष पर भड़के अनिल विज। अनिल विज ने विपक्ष के काले कपड़े को लेकर तंज कसा है। पलवल के होडल बावरी मोड़ पर एक बार फिर दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है, जहां रॉन्ग साइड से आ रही तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में आने से मां बेटे की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। आपको बता दें, राष्ट्रीय राजमार्ग से लगातार ट्रकों के ओवरलोडिंग और लापरवाही के कारण आए दिन ऐसी घटना सामने आती रहती है, जिस पर प्रशासन किसी भी प्रकार की रोक लगाने में असमर्थ है। तो वही बताया जा रहा है कि दोनों मां बेटे बाइक पर सवार होकर जा रहे थे, जहां रॉन्ग साइड से आ रहे ट्रक चालक की लापरवाही के चलते दोनों हादसे का शिकार हो गए, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो वहीं परिजनों ने ट्रक चालक के खिलाफ शिकायत दर्ज की है। तो पलवल में ट्रक चालक की लापरवाही से बड़ा हादसा हो गया है। बाइक सवार दो लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई है। बाइक पे सवार मां बेटे की चपेट में आने से दर्दनाक मौत हो गई है। खबर पलवल से, जहां नेशनल हाईवे नंबर 19 पर एक बार फिर से रफ्तार का कहर देखने को मिला। बता दें, नेशनल हाईवे पर बाइक पर सवार मां बेटे और रॉन्ग साइड से आ रहे ट्रक में जोरदार टक्कर हो गई, जिससे मां बेटे के मौके पर ही मौत हो गई। बिहार के रोहतास में शराब कांड में फरार चल रहे कारोबारी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जहां पुलिस की विशेष टीम ने शराब माफिया को उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया है। आपको बता दें, जिले के कोचस थाना क्षेत्र अंतर्गत शराब कांड का फरार एक शराब कारोबारी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। तो वहीं एसपी विनीत कुमार ने प्रेस वार्ता के दौरान बताया कि 9 जून 2021 को अवैध शराब के खिलाफ विशेष छापेमारी के दौरान विदेशी शराब बरामद किया गया था। इस संबंध में शराब कारोबारी के खिलाफ कोचस थाना में मामला दर्ज किया गया था। तो रोहतास में शराब कांड में फरार चल रहे आरोप, आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
पुलिस ने कारोबारी को यूपी से गिरफ्तार किया है, जिसके बाद पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। आरोपी से पूछताछ जारी है।
कोचस थाना के अंतर्गत कांड दर्ज हुआ था 2021 में। केस नंबर आपको 7921 है। इसको हम लोगों ने जो है आम दर्ज किया था आपको मद्य निषेध के कानून में और बहुत अच्छी रिकवरी उसमें हुई थी। 8000 लीटर के करीब शराब की रिकवरी हुई थी, विदेशी शराब की। अब तक इसमें 12 अपराधकर्मी को इस संबंध में हम लोग जो है जेल भेज चुके हैं और हम लोग की विशेष टीम जो है अन्य राज्यों में छापेमारी करने के लिए गई थी। उस टीम को पहली सफलता मिली है और इस कांड में संलिप्त जो तेरहवां व्यक्ति है, जो रहने वाला आपको थाना शाहनाज नगर जिला रामपुर उत्तर प्रदेश का है, उसको हमारी विशेष टीम ने राज्य से बाहर जाकर और छापेमारी करके उसको अरेस्ट किया और फिर उसको यहाँ पे हम लोग जो है जुडिशियल रिमांड में हम लोग भेज रहे हैं। और इसमें कुल तीन अपराधी अभी बचे हुए हैं, उनको हम लोग गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रहे हैं और शीघ्र ही जो विस्तृत सूचनाएं आपसे साझा की जाएगी।
खबर अमृतसर से, जहाँ कैबिनेट मंत्री हरभजन सिंह ईटीओ ने जंडियाला गुरु में पांच करोड़ सत्तर लाख रुपए की लागत के विकास कार्यों का शिलान्यास किया। बता दें कि जिसमें दो सड़कें और दो हेरिटेज गेट शामिल हैं। तो मंत्री हरभजन सिंह ने विकास कार्यों का शिलान्यास किया है। अमृतसर में विकास कार्यों में दो सड़कें और दो हेरिटेज गेट भी शामिल किए गए हैं।
ਸਰ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਿਓ ਜੀ।
ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਵੀਰ ਜੀ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ।
ਸਰ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਿਓ ਜੀ।
कुरुक्षेत्र के नगरपालिका शाहबाद के महिला नगर पार्षद के छोटे बेटे और नगरपालिका के कर्मचारी के साथ सुबह झगड़ा हो गया, जहां सफाई कर्मचारी ने नगर पार्षद के घर के आगे कूड़ा डाल दिया। आपको बता दें, नगरपालिका के सचिव बबुल मालिक ने बताया कि सुबह जब नगरपालिका के ऑफिस के काम से जा रही थी, तभी रास्ते में महिला नगर पार्षद के छोटे बेटे के साथ उनकी किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया। इसके बाद वह ऑफिस पहुंचे और उन्हें सारी बातें बताई, जिसके बाद उन्होंने कहा कि महिला पार्षद के छोटे बेटे के खिलाफ पुलिस में शिकायत देकर कार्रवाई की मांग की गई है। तो वहीं महिला पार्षद निशा ठुकराल का कहना है कि उनके छोटे बेटे पर नगर पालिका के प्यून ने चाकू से हमला किया है। अब उनके बेटे को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। तो वहीं यमुनानगर में हरियाणा के यमुनानगर में खंड रदौर के ग्रामीण सफाई कर्मचारियों ने दो महीने का वेतन न मिलने पर गुरुवार को लघु सचिवालय पर इकट्ठा होकर प्रदर्शन किया।
जहाँ जिला विकास और पंचायत अधिकारी के नाम ज्ञापन सौंपा। आपको बता दें कि ग्रामीण सफ़ाई कर्मचारी संघ हरियाणा के प्रदेश महासचिव बालक राम ने कहा कि रादौर खंड अधिकारी ने एक पत्र जारी किया है, जिसमें गाँव के सरपंच से पहले अपनी ड्यूटी की रजिस्ट्रार में हाजिरी लगवाएँ और उसके बाद वो हाजिरी रजिस्ट्रार खंड अधिकारी के पास जमा कराएँ। तो वहीं भारतीय मजदूर संघ के जिला महामंत्री आशीष धीमान ने कहा कि खंड अधिकारी के ज़रिए इस तरह से पत्र जारी करना गलत है, हम इसकी निंदा करते हैं। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर खंड अधिकारी इसे तुरंत वापस लेकर वेतन जारी नहीं करते तो शीघ्र ही उनके खिलाफ एक बड़ा आंदोलन किया जाएगा।
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। ग्रामीण सफ़ाई कर्मचारी एकता जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद। कर्मचारियों का वेतन।
रोहतक पहुँचे हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह साफ कर दिया है कि एनडीए के खिलाफ जो इंडिया नाम से गठबंधन बना है वह लोकसभा चुनाव के लिए और हरियाणा में कांग्रेस पार्टी अपने आप चुनाव लड़ने में सक्षम है। बाकी बची पार्टियाँ अपना गठबंधन कर लें। साथ ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपने निवास स्थान पर एक प्रेस वार्ता में बाढ़ की स्थिति को लेकर सरकार की व्यवस्थाओं पर सवाल खड़े किए और बाढ़ के दौरान मारे गए नागरिकों के परिवारों को 20 लाख आर्थिक सहायता देने की मांग की। वहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने प्रदेश में हुए बाढ़ के हालातों के लिए हरियाणा सरकार को जिम्मेदार बताते हुए कहा कि जनवरी में बाढ़ नियंत्रण को लेकर बैठक में जो बड़ी बड़ी बातें हरियाणा सरकार ने की थी, वह धरातल पर कुछ भी मौजूद नहीं है। जन अधिकारियों और कर्मचारियों की ड्यूटी थी कि ड्रेन की सफ़ाई करवाने के बाद उसका निरीक्षण करें, वह किसी भी अधिकारी ने नहीं किया, जिसकी वजह से इस तरह के हालात बने हुए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि यमुना को लेकर भी हरियाणा सरकार की कोई तैयारी नहीं थी और समय रहते कोई भी काम बाढ़ नियंत्रण को लेकर नहीं किया गया और जो अवैध खनन हुआ था उसकी वजह से किसानों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तो फिलहाल रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद bulletin में एक बार फिर स्वागत है आपका। बढ़ते खबरों में आगे खबर गुरुग्राम से, जहां पीने के पानी को लेकर लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें लोग गंदा पानी पीने के लिए मजबूर हो चुके हैं। साथ ही किराए पर टैंकर मंगाकर लोग अपना गुजारा कर रहे हैं। बता दें लोगों द्वारा नगर निगम की इस बात की कई बार शिकायत देने के बावजूद भी कोई समाधान नहीं हुआ है। इसी को लेकर गुरुग्राम के न्यू कॉलोनी इलाके में लोग पिछले एक महीने से समस्या से जूझ रहे हैं। इस दौरान लोग इतने मजबूर हो गए कि उन्होंने अपने घरों के बाहर फोर सेल के बोर्ड तक लगा दिए हैं। तो गुरुग्राम में पीने के पानी को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। गंदा पानी पीने के लिए मजबूर है लोग। किराए पर टैंकर मंगाकर वो अपना गुजारा कर रहे हैं, जिसके चलते लोगों ने घर के बाहर फोर सेल के बोर्ड भी लगा दिए हैं।
गुरुग्राम जिले की बहादुरगढ़ विधानसभा में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल के ओएसडी जवाहर यादव इन दिनों बादशाहपुर विधानसभा में जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। जहां एक तरफ वह जनता के बीच घर घर जाकर मिल रहे हैं तो दूसरी तरफ नागरिक सुविधा कैंप लगाकर भी जनता की समस्याओं को दूर कर रहे हैं।
आज मैं मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करती हूँ दिल से कि आज।
मुख्यमंत्री के ओएसडी जवाहर यादव सूरत नगर पहुंचे, जहां उन्होंने सूरत नगर में गरीबी रेखा से जीवन यापन करने वाले लोगों को बीपीएल राशन कार्ड वितरित किए। इस दौरान मुख्यमंत्री के ओएसडी जवाहर यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री की दूरगामी सोच के कारण आज हर गरीब व्यक्ति को बीपीएल राशन कार्ड बन रहा है, जो कि परिवार पहचान पत्र की ताकत के कारण हम गरीबों तक लाभ मिल रहा है। उधर किशनगढ़ की मदनगंज थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने लूट के प्रयास में दूसरे आरोपी को गिरफ्तार किया है। बुजुर्ग महिला से चेन लूटने के प्रयास करने के दूसरे आरोपी को पुलिस ने 48 घंटे के अंदर गिरफ्तार किया है। पुलिस ने सीसीटीवी कैमरे के आधार पर आरोपियों को गिरफ्तार किया है। तो लूट का प्रयास करने वाला दूसरा आरोपी भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आपको बता दें, बुजुर्ग महिला से चैन लूटने का आरोपी ने प्रयास किया था, जिसके चलते पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 48 घंटों में दूसरे आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। खबर पटियाला से, जहां ऊधम सिंह नगर से मां और बेटे के कत्ल का मामला सामने आया है। बता दें कि कत्ल कांड को लेकर पूरे इलाके में सनसनी फैली हुई है। साथ ही मौके पर पहुंची पुलिस जांच में जुट गई है। वहीं सूत्रों के मुताबिक लड़की की उम्र लगभग 27 साल और माता की उम्र 50 साल के करीब बताई जा रही है। तो पटला, पटियाला में दर्दनाक घटना हुई है। मां और बेटे के हत्या कर दी गई है। अज्ञात हमलावरों ने मां और बेटे की हत्या कर दी है, जिसके चलते इलाके में सनसनी फैल गई है। मौके पर पहुंची पुलिस जांच पड़ताल में जुट गई है। तो जिसके बाद हत्या के बाद इलाके में पूरी तरह से सनसनी फैली हुई है, दहशत में लोग हैं। उधर राजस्थान सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एक स्टूडेंट ने सुसाइड कर लिया है, जहां छह महीने के अंदर यूनिवर्सिटी में सुसाइड का ये दूसरा मामला है। आपको बता दें, इस घटना के बाद स्टूडेंट्स ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। हालांकि अभी तक छात्रा के सुसाइड का कारणों का खुलासा नहीं हो पाया है। लद्दाख की रहने वाली फुनस्टोंग डोलसा सोशल वर्क डिपार्टमेंट की पीएचडी स्टूडेंट थी, तो वहीं स्टूडेंट्स आत्महत्या की निष्पक्ष जांच की मांग कर रहे हैं। साथ ही विद्यार्थियों ने यूनिवर्सिटी प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाते हुए यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी ऑफिसर पर धमकाने और मानसिक रूप से परेशान करने का भी आरोप लगाया है।
तो किशनगढ़ में सेंट्रल यूनिवर्सिटी की छात्रा ने सुसाइड कर लिया है, जिसके चलते अन्य छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया। इसके चलते अन्य छात्रों ने निष्पक्ष जांच कराने की भी मांग की है। उधर अमरोहा में लगातार हो रही बारिश से जर्जर मकान पर भरभरा कर गिर गया, जहां मकान गिरने से इलाके में हड़कंप मच गया। बता दें कि मुहर्रम के जुलूस वाले मार्ग पर ही मकान गिरने से बड़ा हादसा टला है। मामला कोतवाली इलाके के मोहल्ला हक्कानी का बताया जा रहा है। तो अमरोहा में बारिश से जर्जर मकान भरभरा कर गिर गया, मकान गिरने से हड़कंप मच गया। उधर बिजनौर में मणिपुर में हुई घटना को लेकर राष्ट्रीय लोकदल के कार्यकर्ताओं ने जोरदार धरना प्रदर्शन किया, जहां कलेक्ट्रेट पहुंचकर धर, बैठे धरने पर कार्यकर्ताओं ने एक ज्ञापन उप जिला अधिकारी बिजनौर को सौंपा। बता दें कि ज्ञापन में मणिपुर में हुई घटना के दोषियों को फांसी की सजा दिए जाने और मणिपुर की सरकार को बर्खास्त किए जाने की मांग की गई। तो बिजनौर में, में मणिपुर घटना को लेकर धरना प्रदर्शन किया गया। इस दौरान राष्ट्रीय लोकदल ने कार्यकर्ताओं ने ये धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान उन्होंने उप जिलाधिकारी को ज्ञापन भी सौंपा। उधर पलवल के होटल बाबरी मोड़ पर एक बार फिर दर्दनाक हादसा हुआ है, जहां रॉन्ग साइड से आ रही तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में आने से मां बेटी की दर्दनाक मौत हो गई। आपको बता दें, राष्ट्रीय राजमार्ग से लगातार ट्रकों के ओवरलोडिंग और लापरवाही के कारण ये ऐसी घटना सामने आती रहती है। लखनऊ में सीएम योगी ने जनता दरबार लगाया। सीएम ने सरकार आवास पर यह जनता दरबार। तो लखनऊ में सीएम योगी आदित्यनाथ ने जनता दरबार लगाया। इस दौरान सीएम योगी आदित्यनाथ ने फरियादियों की समस्याएं सुनी और तुरंत इस दौरान उन्होंने अधिकारी को समस्या के निस्तांतरण के अधिकारी को निर्देश दिया। हापुड़ एसओजी और कोतवाली पुलिस ने वाहन चोरी करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का खुलासा किया है, जहां सरगना समेत दो शातिर वाहन चोरों को गिरफ्तार किया गया। आपको बता दें, चोरी के कब्जे से दिल्ली से चोरी की कार, दो बैटरी और वाहन चोरी करने में प्रयुक्त उपकरण के साथ दो चाकू बरामद किए गए। गिरफ्तार आरोपी अलग अलग राज्यों और दिल्ली एनसीआर में जाकर लग्जरी कारों की रेकी करते थे और मौका पाकर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आदि की मदद से चिन्हित कारों को चोरी करते थे। दोनों पर अलग अलग थानों में आधा दर्जन से अधिक मुकदमे दर्ज है। तो हापुड़ में वाहन चोर गिरोह का खुलासा किया है पुलिस ने। पुलिस ने अंतर्राज्यीय गिरोह का खुलासा करते हुए दो शातिर वाहन चोरों को गिरफ्तार किया है। ये चोर लग्जरी कारों को पर निशाना बनाते थे और इलेक्ट्रॉनिक उधर गाजियाबाद में फैक्ट्री मालिक ने रची फर्जी लूट की घटना, जहाँ पूरे मामले का पुलिस ने खुलासा किया है। फैक्ट्री से तकरीबन एक करोड़ का रॉ मटेरियल और मशीन के संबंध में एफआईआर पंजीकृत हुई थी, जहाँ पुलिस ने तत्काल घटना का संज्ञान लेते हुए अनावरण कर पुलिस टीमों का गठन किया। तो वहीं पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज देखा तो पाया कि फैक्ट्री में कोई भी गाड़ी एंट्री नहीं हुई थी। जहाँ शक के आधार पर क्रॉस क्वेश्चनिंग की गई तो फैक्ट्री मालिक ने कबूल किया कि इसके ऊपर बैंक का लगभग 40 लाख का कर्ज था, जिसके नोटिस आ रहे थे और इसी कारण उन्होंने चोरी का नाटक रचा, जिसके बाद पुलिस ने वादी को हिरासत में लेकर पूरे मामले का खुलासा कर दिया है। उधर संभल जिले के चंदौसी स्थित विशेष न्यायाधीश पॉक्सो एक्ट अशोक कुमार यादव की अदालत ने 9 साल की लड़की की हत्या के आरोपी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है, जहाँ उसे पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। बता दें पूरा मामला चंदौसी कोतवाली इलाके के अशोकनगर मोहल्ले का है। मोहल्ला निवासी पीड़ित पिता ने आरोपी दयाराम सैनी के खिलाफ थाने में केस दर्ज कराया था। उधर रायबरेली में ससुराल आए युवक का शव मिला है। बता दें कि संदिग्ध परिस्थितियों में युवक फांसी के फंदे से लटकता शव मिला है। वहीं गाँव के बाहर बाग में शव मिलने से हड़कंप मच गया है। सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस जांच पड़ताल में जुट गई है। घटना नसीराबाद थाना क्षेत्र की बताई जा रही है। आगरा में थाना ट्रॉस यमुना क्षेत्र के फाउंड्री नगर रद्दी के गोदाम में भीषण आग लग गई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुँचे फायर ब्रिगेड के कर्मचारियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया है। तो आगरा में फाउंड्री नगर रद्दी के गोदाम में भीषण आग लग गई। मौके पर पहुँचे दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया है। तो आगरा के मामला बताया जा रहा है, जहाँ पर रद्दी के गोदाम में भीषण आग लगी। सूचना पर पहुँची फायर ब्रिगेड कर्मचारियों ने आग पर काबू पाया है। उधर मैनपुरी में बीजेपी के पूर्व डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा शहर में चल रही शिव पुराण कथा में भाग लेने आए। बता दें कि वह मीडिया कर्मियों से भी मुलाकात करेंगे। अलीगढ़ में बीजेपी के युवा नेता को घर से बुलाकर देर रात गोली मार दी गई, जहाँ गंभीर हालत में बीजेपी नेता को जिला मलखान सिंह अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें बीजेपी अल्पसंख्यक मोर्चा के जयगंज मंडल के महामंत्री तनवीर अहमद को घर से फोन कर बुलाया गया। बुलाने वालों में हाजी अनवर महमूद अब्बासी और हासिम ने बिजली घर के करीब रहनुमा गार्डन पर बुलाया और नेता को घेर कर गोली मार दी। फिलहाल पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। तो अलीगढ़ का ये मामला बताया जा रहा है, जहाँ बीजेपी नेता को घर से बुलाकर गोली मार दी गई है। तो फिलहाल इस bulletin में बस इतना ही। खबरें लगातार जारी है। नमस्कार।